नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। दोस्तों आज हम टोटली बात करने वाले हैं PLC Ultima या PLC के प्राइस को लेकर के, क्योंकि बहुत से लोग ये बोल रहे हैं कि मतलब हम लोगों को मिसगाइड कर रहे हैं। दोस्तों आज आप ये बताओ, मेरे किसी भी वीडियो को उठा के देख लो, मैंने कहीं भी ये आपको नहीं बताया है कि इतना पैसा आप लगाइए और इतना एक फिक्स अमाउंट लीजिए, कहीं भी नहीं बताया हुआ है। लेकिन क्या लोगों को ये लगता है कि नहीं, अगर मैं इनको निगेटिविटी बात नहीं कर रहा हूँ, निगेटिविटी इसके बारे में लोगों को नहीं बता रहा हूँ, निगेटिव पॉइंट्स नहीं बता रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं मैं लोगों को मिसगाइड कर रहा हूँ। ऐसा मुझे कॉल्स पे कॉल करके बोला जा रहा है। तो दोस्तों आज ऐसा नहीं है कि मैं चीज़ों को नहीं समझता हूँ, मैं नहीं जानता हूँ, हर चीज़ टेक्निकली मैं सब कुछ समझता हूँ। और मैं केवल जब भी वीडियोस बनाया हूँ आप लोगों के बीच में तो ओनली फॉर profit कैसे निकलेगा इसी के बारे में मैंने बात की है, क्योंकि हम लोगों ने पैसा डाल दिए हैं, लाख रुपए, 2 लाख, 10 लाख, 20 लाख हमने पैसा डाल दिया है। तो अब ऐसा तो है नहीं कि हम हाथ पे हाथ धर के बैठे रहेंगे। तो जो टेक्नोलॉजी है उससे हमें कैसे अपने पैसे को एवरेज करके अपने मेंटेन करना है, उसके बारे में मैंने कई बार और लोगों को बताया है। ठीक है, हम यहाँ पे आपको पूरा प्रेडिक्शन भी बताएंगे प्राइस को लेकर के अभी, और जो इसके देखिए निगेटिविटी या निगेटिव पॉइंट्स, थॉट्स, जो भी चीज़ें हैं वो रियलिटी क्या थी PLC Ultima को $1 लाख जाने की, और PLC को भी अगर एक कॉइन पे बात की जाए तो आपको सारी कॉइन की समझ में आ जाएगा। चलिए मैं बात करता हूँ, जब दिसंबर में PLC Ultima launch की गई थी तो क्या लगता है कि दिसंबर में लॉन्च होते ही इसकी कम्युनिटी ने उस सारे कॉइन्स को उठाया था? मुझे नहीं लगता, जहाँ तक मेरी थॉट काम करता है। देखिए मैं ये अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, ये आपको कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है। ये मुझे लगा कि कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको ये लग रहा है कि मुझे कुछ मालूम नहीं है, इस क्रिप्टो के बारे में मालूम नहीं है, कॉइन के बारे में मालूम नहीं है। दोस्तों हर पैसे वाले लोग ये काम कर रहे हैं और हर जगह कर रहे हैं, जैसा कि एलन मस्क और भी जितने भी उद्योगपति लोग हैं ना, वो हर जगह ये काम कर रहे हैं। किसी भी कॉइन को अगर चलन में लाना है, मार्केट में पॉपुलर करना है, तो कहीं ना कहीं उसमें एक बड़ी इन्वेस्टमेंट डाली जाती है, एक बड़ा हाइप बनाया जाता है। ठीक है, अगर शिबा को आज भी उठाना रहे तो एलन मस्क एक ट्वीट करेगा और उसमें पहले ही कई करोड़ों अरबों रुपए का इन्वेस्ट डाल देगा। वो आपको यहाँ से, जैसे अभी ये चल रहा है, सीधा उठ के जाएगा ऊपर, आपको लगेगा यार वाकई में अब तो जाएगा। ठीक है, और इसके बाद लोग पैसा डालना शुरू करते हैं, एलन मस्क का पैसा खाली हो जाता है, यानी वो कई गुना मल्टीप्लाई होके बाहर निकल जाता है। तो दोस्तों मेरा बस कहने का मतलब ये है कि जब ये PLC Ultima launch की गई थी तो कहते हैं ना कि ये एक है और एक से मैं अगर ये समझाऊं कि एक से और ये 1 लाख डॉलर तक, सपोज करो ये 1 लाख डॉलर तक की ग्राफ है, और यहाँ तक मैं अगर यूँ कहूँ कि एलेक्स ने ही अगर इसको रेट को बढ़ाया है तो भी ये आज के अनुसार जो आज प्राइस चल रही है उसके अकॉर्डिंग ये मार्केट के हिसाब से कहा जा सकता है कि मार्केट में हाइप बनाने के लिए, मार्केट में, क्योंकि ऐसा नहीं होता तो शायद आज अल्टीमा को कोई भी जानता नहीं और कोई भी इन्वेस्ट भी नहीं करता। तो यहाँ तक लाने के पीछे भी एक एलेक्स की कह लीजिए कि जो होता ना कि एक मार्केट स्ट्रेटजी है कि अगर आप किसी भी चीज़ को मार्केट में एक हाइप बनानी है, एक मार्केट में एक वैल्यू बनानी है, तो सबसे पहले आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा जहां से लोग उसके प्रति जागरूक हो, जाने यार कोई नई चीज़ आई हुई है। तो एलेक्स ने ही करा, यहाँ से उठा के यहाँ तक उसको करा। अब बीच बीच में कुछ लीडर्स लोग इन्वेस्टमेंट डाले, बीच बीच में कुछ लोग थोड़ा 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 डाले हैं, कोई 10 लाख 20 लाख 50 लाख 1 करोड़, लेकिन 1 लाख डॉलर तक ऐसा तो नहीं कि 1 करोड़ में ही पहुंच गया है ना, या 10 करोड़ में ही यहाँ तक पहुंचा, नहीं, उसमें बहुत बड़ा नंबर ऑफ डॉलर्स लगे हैं, बहुत ज़्यादा डॉलर्स लगे हैं सर, है ना। तो यहाँ से यहाँ तक अब हुआ क्या कि मार्केट में बिल्कुल एक कहते हैं एक हाइप बनी, एक मार्केट में लोग बोले यार ये क्या हो रहा है, ये तो हम लोग मिस कर दिया, मिस कर दिया। लोग सोचे कि चलिए अभी अभी भी टाइम है, अभी 8,000 डॉलर जाएगा, तो लोगों ने अपना पैसा डालना शुरू किया। अब जैसे जैसे लोगों ने पैसा डालना शुरू किया, वैसे वैसे जो ये यहाँ पे पैसा बुक था एलेक्स का, मैं एक अपनी थॉट बता रहा हूँ, तो यहाँ से उनका पैसा निकलना शुरू हुआ। कुछ लोग जो बीच बीच में जो लीडर्स थे उन्होंने भी पैसा डाला था, तो वो माइनिंग होके जो उनकी कॉइन आ रही थी उन्होंने भी सेल किया। धीरे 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 आज आप देख पा रहे होंगे कि एक रियल प्राइस पे आके, अभी भी मैं इसको रियल प्राइस नहीं बोलूंगा क्योंकि अभी भी मिंटिंग हो रही है और काफी नंबर ऑफ मिंटिंग हो रही है, बहुत ज्यादा मिंटिंग हो रही है। तो वो कॉइन जो नए आएंगे वो नए कॉइन आकर के मार्केट में ही आने वाले हैं, कहीं किसी के घर में जाके रुकने वाले नहीं है, ठीक है। तो जो नए कॉइन बन के आएंगे वो मार्केट में ही आएंगे और हमारे बीच में आएंगे। तो अब हमारे बीच में वो कैसे रहने वाले हैं आप खुद समझिए कि किसी मंडी में अगर सामान बहुत ज़्यादा आ रहा है, आए जा रहा है, आए जा रहा है, और ख़रीदार बल्कि उतने ही हैं और उससे ज़्यादा बहुत कम परसेंटेज में नए लोग आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो प्राइस टूटता है। तो वही यहाँ पर भी होने वाला है कि अगर इसके प्राइस को बात करें तो प्राइस एक अभी स्टेबिलिटी नहीं है प्राइस में, ये आज की सच्चाई है और ये सच्चाई हम सभी लोगों को जानना जरूरी है। तो इस उतार चढ़ाव में जो ये अभी अभी बहुत ज्यादा डंप आ जाता है, फिर बहुत एकदम से, सॉरी एक मिनट, तो एकदम से जो पंप आता है ना और फिर एकदम से डंप आता है, उसके पीछे का रीज़न ये है कि एक तो एलेक्स सर जो है वो प्राइस को बहुत ज़्यादा मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने तो बना दिया, कॉइन बनाना उनका काम था, कॉइन में हम लोगों तक एक वैल्यू बना करके मार्केट में छोड़ दिया। अब पब्लिक के ऊपर डिपेंड करता है कितनी कम्युनिटी आ रही है नया, क्योंकि नया लोग नहीं आएंगे तो फिर ये प्राइस इसी तरीके से रहने वाला है। तो उन्होंने एक स्ट्रेटेजी लगाई, उन्होंने मार्केट में कॉइन को लेके आए और मार्केट में एक वैल्यू भी जनरेट करी, जो कि यहाँ से यहाँ तक एक वैल्यू भी जनरेट करी। अब लोगों पे ट्रस्ट आया, लोगों ने पैसा इन्वेस्ट किया और आज की कंडीशन में क्या है कि कई 2 से 3 गुना लोग बैक आ चुके हैं। अगर कोई 1 लाख डॉलर पे बहुत कम लोग हैं, जहाँ तक मेरा मानना है कि 1 लाख डॉलर पे इन्वेस्टमेंट बहुत कम लोगों का है। बहुत से लोगों का 80,000 डॉलर, 70,000 डॉलर, और मेरे पास कई सारे कमेंट आते हैं कि कोई 60,000 डॉलर, 48,000 डॉलर, इस तरीके से लोगों ने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है। तो मैं उस इन्वेस्टमेंट को, जो ये डंप और पंप बहुत उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसको इससे बाहर कैसे निकले ये मैं बताता हूँ, ना कि मैं ये कहता हूँ कि मतलब यहाँ से आपको एक फिक्स परसेंटेज मिलेगा या बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है। आपको जो फर्म दिया गया है उस फर्म के माध्यम से आप अपने पैसे को जो 1 लाख लगा है, एटलीस्ट बहुत बड़ा नहीं, करोड़ों रुपए नहीं तो कम से कम 2-4 गुना तो आप निकाल ही सकते हो। मैं ये बताता हूँ, ऐसा नहीं बताता कि करोड़ों रुपए यहाँ से निकलने वाले हैं, कभी भी नहीं बताया। नहीं मैंने ये कहा है कि 1 लाख रुपए आप लगाइए और 50,000 रुपये महीना मिला, मैंने ये भी नहीं बताया, ठीक है। मैंने बस ये बताया है कि आज आप इस फर्म को यूज करके आप अपने पैसे को एवरेज करके 2 से 4 गुना 5 गुना आराम से इससे निकाल सकते हो। अगर आपका प्राइस जैसे आज मान लो 10,000 डॉलर चल रहा है, तो आपने अगर 30,000 डॉलर पे भी लगाया है, 40,000 डॉलर पे भी लगाया है, तो आप आराम से 3-4 गुना अपने पैसे को बना लोगे इस फर्म के माध्यम से। वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियली है, अभी बहुत ज़्यादा अच्छा रेट है और आप उसको कंपाउंड करके बहुत अच्छे प्राइस को एवरेज में ला सकते हो, ठीक है। तो ये बताता हूँ। अब कुछ एक्सचेंजर पे मैं प्राइस के प्रेडिक्शन भी बता देता हूँ और PLC का मैंने वीडियोस बनाई दी है। तो दोस्तों मेरा इंटेंशन बस ये है, लोगों का जो पैसा एसेट लगा हुआ फाइनेंशियली वो अच्छे तरीके से एक मल्टीप्लाई होके बाहर निकले, और एटलीस्ट मल्टीप्लाई भी ना हो तो कम से कम लॉस भी ना हो। मेरा तो मानना ये है, इस बेस पे मैं लोगों को जागरूक कर रहा हूँ। मैं निगेटिविटी नहीं फैला रहा, मैं लोगों को ये नहीं बता रहा कि आप यहाँ से करोड़ों रुपए बन जाएंगे, लेकिन रियलिटी सच्चाई लोगों के बीच में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ से अभी आज के प्राइस के हिसाब से, लाइव प्राइस के हिसाब से अभी किसी का भी लॉस नहीं है। टेक्नोलॉजी अगर आप समझेंगे जब, तो किसी का भी लॉस नहीं है। आने वाले टाइम में इसके इतने सारे प्रोजेक्ट हैं, कितने सारे प्रोजेक्ट हैं, क्या क्या लाइव हैं, वो बहुत से लोगों को अभी नहीं पता है। वो अभी नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा कि इसके कितने सारे प्रोजेक्ट अपकमिंग हैं, कितने सारे प्रोजेक्ट आ रहे हैं और कितने सारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं और अभी क्या होने वाला है, ठीक है, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। सो दोस्तों यहाँ पर आपको अगर कोई भी क्वेश्चन होगा, अगर आपको कुछ भी जानना होगा तो निगेटिव कमेंट्स के बदले आप अपने क्वेश्चन का आंसर पूछेंगे तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। और कंपनी ना मेरे घर की है ना आपके घर की है, ठीक है। हम लोग एक इन्वेस्टर हैं, हम लोग एक वर्कर हैं, हम लोग काम करके जो मेहनत करते हैं उसका पैसा मिलता है, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि हम कंपनी के कोई स्पेशल गेस्ट हैं या कुछ ऐसा है, नहीं, हम भी आप ही लोगों की तरह हैं। तो प्लीज़ सपोर्ट करें और इस चीज़ को समझें कि मैं आप लोगों को क्या समझाना चाह रहा हूँ, क्या बताना चाह रहा हूँ, ठीक है। बहुत सारी मार्केट में बहुत सारे क्रिप्टो आए, बहुत सारी कंपनियाँ आई, हम लोगों ने बहुत पैसे इन्वेस्ट किए, लेकिन आज वो बिल्कुल पैसा हमारा जा चुका है। एटलीस्ट यहाँ पे एक उम्मीद तो है, फार्म एक उम्मीद तो है कि हमारा पैसा इस तरीके से बाहर आ सकता है। तो इस चीज़ को आप समझें। दोस्तों सुबह मुझे एक चोट लग गई है यहाँ पे, तो मैंने एक एलोवेरा लगाया हुआ है यहाँ पे ताकि दाग वगैरह ना बने और थोड़ा सा कुछ रिलीफ मिले। तो मुझे वीडियोस बनाना ज़रूरी था क्योंकि एक दो कॉल्स मेरे को आ गई कि आप लोगों को मिसगाइड कर रहे हैं। और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.